हम सीख रहे हैं कुछ नई Vocabulary. अब बारी है वर्ड नंबर 41 की, मिलकर इसे पढ़ते हैं। स्कॉर्चिंग मीनिंग वेरी हॉट, यानी शदीद गर्म, जैसे कि कहा जाता है झुलसा देने वाली गर्मी। Sentence, all the wells dried up in the scorching heat of the desert, यानी सहरा की झुलसा देने वाली यानी जला देने वाली गर्मी में तमाम कुएं खुश्क हो गए। Word number 42, lofty meaning of great height, यानी बहुत ऊंचा या कदावर। Sentence, the oasis had a sweet water pond surrounded by lofty date palms. Oasis कहते हैं नखलिस्तान को, यानी सहरा के अंदर जहाँ कहीं पानी और पौधे वगैरह पाए जाते हैं उस जगह को ओएसिस कहा जाता है। तो इस जुमले में ये कहा जा रहा है कि ओएसिस में एक मीठे पानी का तालाब था जिसके गिर्द बहुत ऊंचे खजूर के दरख्त थे। Word number 43, decipher meaning to change coded text into normal language. Coded text से मुराद है कोई खुफिया लिखी हुई तहरीर, यानी जिसमें ख़ास किस्म के कोई सिंबल्स या शक्लें या जिस तरह से लेटर्स होते हैं वो इस्तेमाल किए जाते हैं। तो इस तरह की किसी मालूमात को जब आम ज़बान में तब्दील किया जाता है, यानी उसे समझ कर उससे कोई ख़ास मतलब निकाला जाता है, तो इस अमल को डिसाइफर करना कहते हैं। सेंटेंस, एक्सपर्ट्स फॉर गवर्नमेंट, माफ़ कीजिएगा, experts from government agencies can decipher coded information, यानी हुकूमती एजेंसियों से जो ख़ास माहिर होते हैं वो कोडेड मालूमात को तोड़ना जानते हैं या फिर उसे पढ़ना जानते हैं। Word number 44, perplexed meaning completely puzzled, यानी कंफ्यूज हो जाना या फिर किसी उलझन का शिकार हो जाना। Sentence, students looked quite perplexed when they saw that most of the questions in their exam were out of the course. यानी स्टूडेंट्स खासे उलझन का शिकार लग रहे थे या खासे परेशान नज़र आ रहे थे जब उन्होंने ये देखा कि उनके इम्तिहान में ज़्यादातर सवालात जो थे वो कोर्स से बाहर थे। Word number 45, ere meaning before या इन टाइम, यानी पहले या फिर बर वक्त। Sentence, we hope to reach there ere nightfall, यानी हम रात पड़ने से पहले वहाँ पहुँचने की उम्मीद रखते हैं। Word number 46, contrive, meaning to bring about something by planning, यानी सोच विचार से या चालाकी से किसी काम को अंजाम देना। Sentence, he contrived to pass through the check post unnoticed, यानी उसने बड़ी होशियारी या चालाकी के साथ चेक पोस्ट को अबूर कर लिया और किसी को पता भी ना चला। Word number 47, ballad, meaning a story like poem और सॉन्ग, यानी एक कहानी की तर्ज पर लिखा गया कोई गीत या फिर कोई नज्म। Sentence, besides writing plays, Shakespeare also wrote some ballads, यानी ड्रामे लिखने के अलावा शेक्सपियर ने कुछ बैलेड्स भी लिखी थी। Word number 48, magnificent, meaning extremely beautiful और इम्प्रेसिव, यानी बहुत ज़्यादा खूबसूरत या मुतासिर कुन, जिसे आलीशान कहा जा सकता है। Sentence, the emperor had built a magnificent tomb for his late wife, यानी बादशाह सल्तनत ने अपनी वफात पा जाने वाली बीवी के लिए एक आलीशान मकबरा तामीर करवाया था। Word number 49, martyrdom, meaning sacrifice life for a cause और बिलीफ, यानी किसी मकसद या अपनी जिस चीज़ पर कोई ईमान वगैरह होता है उसकी खातिर अपनी जान कुर्बान कर देना, यानी शहादत का रुतबा हासिल करना। Sentence, many of our brave soldiers have attained martyrdom to protect our beloved homeland, यानी हमारे बहुत से बहादुर सिपाहियों ने शहादत हासिल की हमारे प्यारे वतन की हिफाजत की खातिर। Word number 50, dwelt, meaning lived or stayed at a place, यानी ये लफ्ज़ ड्वेल का पास्ट टेंस है। ड्वेल का मतलब है किसी जगह रहना या रिहाइश अख्तियार करना, जबकि ड्वेल ड्वेल्ट यानी जिसके आखिर में टी आता है इसका मतलब होगा रहता था। Sentence, the old man dwelt in a tiny little cottage near the woods, यानी बूढ़ा आदमी जंगल के करीब एक बहुत छोटी सी कुटिया में रहता था या उसने वहाँ रिहाइश इख्तियार कर रखी थी। तो ये थे चंद और नए अल्फाज जिन्हें हमने उनके मीनिंग्स और सेंटेंसेस की मदद से समझने की कोशिश की। अब आप इन्हें अच्छी तरह से सीखने के लिए इस वीडियो को रीप्ले कीजिए और इसके साथ साथ पढ़ने, समझने और लिखकर प्रैक्टिस करने की कोशिश जारी रखिए। अब इससे आगे के अल्फाज को हम अगली वीडियो में स्टडी करेंगे।